नमस्ते, मैं हूं आलोक, आप देख रहे हैं टाइम्स ऑफ यूपी। इसमें हम मौजूद हैं जनपद सुल्तानपुर में और ये विद्युत उपकेंद्र है बिरसिंहपुर। आज आपको हम दिखाएंगे कि आपके घरों में जहां से लाइट जाती है, जहां से आपका घर रोशन होता है, आखिर वह विद्युत उपकेंद्र चलता कैसे है। आ, मैं आ, ये जो है जयसिंहपुर तहसील है और जयसिंहपुर तहसील के अंतर्गत लगता है बिरसिंहपुर विद्युत उपकेंद्र। मैं आपको बता दूं कि जब कभी आपके घरों में अंधेरा हो जाता है और कुछ पल के लिए लाइट कट जाती है तो आप में बेचैनी आ जाती है। आप लोग बिरसिंह विद्युत उपकेंद्र पर फ़ोन करते हैं, कर्मचारियों को खरी खोटी भी सुनाते हैं, लेकिन वही कर्मचारी जिनको आप खरी खोटी सुनाते हैं लाइट न मिलने पर, आखिर वो किस हालात में अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, किस हालात में इस विद्युत उपकेंद्र को चलाया जा रहा है, किन हालात में मशीनें चलाई जा रही हैं, और जब से इस विद्युत उपकेंद्र का कहीं ना कहीं इसको बनाया गया, इसके बाद से कितनी बार इसमें मेंटेनेंस किया गया, कितनी बार नई मशीनें लाई गई, तमाम ऐसी चीज़ हैं जो मैं ग्राउंड जीरो से आकर आपको दिखाने की कोशिश करता हूं कि आखिर किस तरीके से आपके घरों को ये लोग रोशन करने की कोशिश कर रहे हैं। अंदर मैं दाखिल हो चुका हूँ। बिरसिंह, मैं फिर बताऊँ, बिरसिंहपुर विद्युत उपकेंद्र है। आप सबसे पहले तस्वीरें देखेंगे, कैमरे के पीछे मेरे आप देख रहे होंगे कि बड़ी बड़ी सी मशीनें रखी हुई हैं और साहब ये कोई आम मशीनें नहीं हैं, इसमें आ, आ, बिजली दौड़ रही है, वही बिजली है। अगर आप गलती से भी इसको गलत तरीके से छू लिए तो शायद आपकी जान भी जा सकती है। लेकिन इन्हीं चारों तरफ करंट दौड़ रहा है और इसी दौड़ने वाले करंट के बीच में ये ज़िंदगियाँ यहीं रहती हैं। यही लोग आपके घरों को रोशन करने का काम करते हैं, लेकिन किन हालात में अपनी ड्यूटी को निभा रहे हैं, किन हालात में अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर रहे हैं, उस तस्वीर को मैं दिखाने की आपको कोशिश कर रहा हूं। आप आप देखें, यहाँ से चार फीडर चलाए जाते हैं और सबसे बड़ा फीडर है सेमरी फीडर। सेमरी बाज़ार आ, सबसे पुरानी और बहुत बड़ी बाज़ार है, लाखों की आबादी है। केवल एक फीडर की अगर मैं बात करूं तो लाखों लोगों के घरों घरों को यहां से रोशन किया जाता है और इसके बाद तमाम और फीडर हैं, उसके बारे में भी मैं जानकारी लूंगा। लेकिन मैं फिर से और इस बात को बड़ी जोर के साथ, बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं बताना चाहता हूं कि जो जयसिंहपुर के बिरसिंहपुर विद्युत उपकेंद्र पर जो फीडर है, वहां की मशीनें पूर्णतया जर्जर हो चुकी हैं। जर्जर हालात में आपके घरों पे आ, बिजली पहुंच रही है, जर्जर हालात में आपके घरों में उजाला किया जा रहा है। यहाँ के लोग कैसे काम करते हैं, दुर्भाग्यपूर्ण है, किस तरीके से लोग काम कर रहे हैं। और सेफ्टी इक्विपमेंट के नाम कुछ भी नहीं है। सेफ्टी इक्विपमेंट पे आप देखेंगे तो ना यहाँ ग्लव्स है, ना यहाँ नीचे मैट बिछाया गया है। और नियमतः यह चाहिए कि इनकी ज़िंदगी से खिलवाड़ ना किया जाए, लेकिन साहब ऐसा कुछ भी नहीं है। बिरसिंहपुर में सभी अधिकारी इस पूरी बात से नदारद रहते हैं, महीनों इनको वेतन नहीं मिलता है। समझिए कि दस हज़ार रुपये की संविदा नौकरी करते हैं अपने परिवार के भरण पोषण के लिए, लेकिन एक समय ऐसा भी आ जाता है इनके पास कि जब आ, इनको पेट्रोल भी नहीं रहता, इनकी जेब में उतना पैसा नहीं रहता कि अपनी गाड़ी में पेट्रोल डला सकें। आइए मैं चाहता हूं कि एस एस ओ जो यहाँ के हैं उनसे बातचीत करें। आ, क्या नाम है भैया?
तेज प्रताप।
तेज प्रताप जी, जहां तक मैंने अभी यहां आकर जो चीज़ें मैंने जानी और जो कुछ भी मैंने अभी बताया, क्या मैंने सही कहा है?
जी बिल्कुल सही है।
जब से ये जो ये जो मशीनें आ जाइए, इस तरफ आ जाइए, ये हकीकत हमें बताइए कि इन्हीं मशीनों से क्या आप सबके घरों में लाइट भेज रहे हैं?
जी बिल्कुल, इसी मशीन।
आ, ये जो ऊपर मशीनें लगाई गई हैं, अभी मैंने देखा कि आप सप्लाई जब दे रहे थे तो आप अपने खुले हुए हाथों को इस मशीन को खोलते हैं, अंदर डालते हैं और इसके बाद आप बिजली बिजली चलाते हैं। नियमता यही है या कुछ और प्रक्रिया है इसकी?
प्रक्रिया यही है कि मैनुअली इसको जो है मैनुअली हम लोग कर रहे हैं।
हम्म।
ये ऑटो होना चाहिए, जो यहाँ से ऑटो चार्ज होना और ऑपरेट करना, तो ये ब्रेकर के माध्यम से जो है ये चलनी चाहिए, क्लोज होना चाहिए, स्टार्ट होना चाहिए।
हम्म।
जबकि ऐसा नहीं है, हम इसको जो है यहाँ से ओपन करके और उसके बाद में जो है यहाँ से मैनुअली हम यहाँ से चार्ज करते हैं और चार्ज करने के बाद जो है तब हम यहाँ एक डंडे से या किसी चीज़ से हाथ से ही इसको जो है ऑन करते हैं।
हम्म। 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 ये हालात है।
जी।
और नियमता ये चाहिए कि इसको खोलना ना पड़े,
इसको खोलने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। इसका ऑपरेशन जो है, जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है ये बाहर से ही है, टोटल ये ऑटो होना चाहिए।
अच्छा, अगर बाहर से इसका ऑपरेटिंग सिस्टम पूरा है और अगर आप बाहर से इसको ऑपरेट करते हैं तो फिर आपकी सुरक्षा से कोई कोई समस्या तो नहीं होती है?
जी। कोई समस्या नहीं होगी।
लेकिन अगर आप इसको खोलते हैं और फिर ऑपरेट करते हैं फिर?
मान लीजिए अगर हम इसकी ट्राली जो है बाहर कर रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं, चार्ज करते समय मान लीजिए कहीं पे उसका चार्जिंग पिन या कोई भी सिस्टम उसका फंस गया, गियर वगैरह, तो अगर उसमें से जो है विद्युत सप्लाई चल रही है, वहाँ से जो बर्स बार्स में से आया हुआ है, वहाँ से अगर करंट फ्लो हो गया तो उसमें भी करंट आ सकता है, तो ब्लास्ट कर जी।
हम्म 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 और उसमें आएगा तो करंट आपको भी लग सकता है। अच्छा, ये बताइए, ये एक मशीन जो ये पट्टी की है, सेमरी की है, ये जितने भी मशीनें यहाँ एक दो तीन चार पाँच मशीनें लगाई गई हैं, क्या सारी मशीनों की यही हालात?
सभी मशीनों की यही हालत है, सारी मशीनें ऐसे ऑपरेट होती जी, पूरी ईमानदारी से हम आपको ऑपरेट करके दिखा देते हैं।
पूरी ईमानदारी से बता रहे हैं। आइए आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं, अब ये जो मशीनें हैं, नियम या इन मशीनों को खोलना ना पड़े, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ जो है, यहाँ से इसको ऑपरेट करना होता है, लेकिन अब ये सब जो है केवल सफ़ेद हाथी है, इसका कोई मतलब नहीं है। अब इनको डंडे के भरोसे से बिजली आपके घर में भेजी जाती है। आ, मैं चाहता हूं कि ऑपरेट करके दिखाएं लोगों को। हालांकि मैं नहीं चाहता कि इस तरीके की चीज़ें हों, लेकिन मजबूरी यह है कि आपको दिखाना है कि आप देखें कि किस तरीके से आपके घरों में बिजली भेजी जाती है। आ, इनके हाथ में दो लकड़ी के डंडे होंगे और उसी डंडे से आप देख रहे हैं, ये आ, इनके हाथ में लकड़ी का डंडा है और ये देखिए किस तरीके से ऑपरेट करते हैं। इसको आप चार्ज कर रहे हैं
ये हम चार्ज कर रहे हैं
जी, ये देखिए,
ये जबकि ऑटो चार्ज रहता है, मोटर लगा हुआ है।
हम्म अच्छा, ये जरूरी नहीं है कि इसमें डाला जाए, हाँ, लेकिन मजबूरी में आपको ऐसा करना पड़ता है।
जी, मजबूरी में करना पड़ता है।
दुर्भाग्यपूर्ण है।
अब आप देखिए किस तरीके से जो है ये देखिए हाथ से कर रहे हैं और ये देखिए इनके हाथ में डंडा है, ये देखिए लकड़ी का डंडा है और इसी डंडे से देखिए, ये देखिए अब लाइट चलने लगी।
जी बिल्कुल ऑफ
ये हालात है साहब। और क्या यही नियम है इसका चलाने का या कोई और?
नहीं, इसका मैनुअली सारा सिस्टम जो है अभी कर रहे हैं प्रेजेंट टाइम में, इसका ऑटो होना चाहिए, बाहर से ही इसको लगना चाहिए, बाहर से जो है ऑफ होना चाहिए।
कब से आप लोग इस तरीके से बिजली देने के लिए परेशान मतलब बाध्य हो रहे हैं?
ये लगभग मैं 2019 में मैं यहाँ पर आया हूँ, 2019 से मैं इसी तरीके से ऑपरेट कर रहा हूँ।
और आज तेईस लग गया और इसके पहले भी हो सकता है कि यही हालात रहे।
जी। जी बिल्कुल।
तो आप समझिए साहब कि कितने आ, सालों से आ, जो है जो ऑटोमेटिक होना चाहिए था वो ख़राब पड़ी मशीनें हैं, सभी मशीनें जर्जर हैं। यहाँ के जनप्रतिनिधि सो रहे हैं, जिम्मेदार अधिकारी नदारद हैं इस पूरी बात से कि इनकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ हो रहा है। अच्छा ये बताइए, जो नीचे मैट बिछाया गया है, ऐसा मैट चाहिए कि नियमता पूरे पूरे फर्श पर होना चाहिए?
जी। जी बिल्कुल, यहाँ से जितनी भी मशीनें लगी हुई हैं इनके सामने होना ज़रूरी है।
इन मैट का क्या क्या उपयोगिता है इस मैट?
इसकी उपयोगिता यही है कि जैसे मान लीजिए बाय the way अगर कोई फॉल्ट हुआ, कोई दिक्कत हुई, मान लीजिए हम अर्थ इसका जो फ्लो होता है, ज़मीनी अर्थ होता है, वो यहाँ से नहीं मिलता है तो हमको कोई ख़तरा नहीं रहता है। तो इसीलिए लगाया जाता है कि ताकि अर्थ जो है आपके पैर में लेना।
लेकिन ऐसा कुछ भी यहाँ नहीं है।
जी।
अच्छा, जैसे मान लीजिए यहाँ चूंकि अब बिजली है तो आग लगने की संभावनाएं बनी रहेंगी, हो सकता है कभी भी यहाँ आगजनी हो जाए, तो ऐसी ऐसे संदर्भ में क्या कुछ यहाँ सेफ्टी के लिए है?
जी। जी। कोई भी सेफ्टी नहीं है यहाँ पर। यहाँ पे फायर एक्सचेंजर भी नहीं है। जो सिलेंडर रखे जाते हैं फायर एक्सचेंजर के, वो नहीं है यहाँ पर।
हाँ हाँ नहीं है यहाँ सिलेंडर भी नहीं है।
जी, सिलेंडर भी नहीं है।
आप 2019 से हैं तब से नहीं है?
जी, उससे पहले से भी नहीं होगा, उसको हम बता नहीं सकते हैं, लेकिन 2019 में जब से मैंने एंट्री किया है तब से यहाँ पर मैंने देखा नहीं।
हम्म। ये, ये, ये सारी जानकारियाँ जो अभी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये जानकारियाँ क्या कभी आपने किसी अपने जिम्मेदार अधिकारी को बताई है, सूचना दिया है?
सभी अधिकारियों को मैंने बताया है। यहाँ पे डाक कंडक्टर से ले करके यहाँ का मेंटेनेंस, मैं ये चाहता हूँ कि अगर कुछ ना हो तो कम से कम जो है मशीनों का एक महीने में वाइवा कर लिया जाए, मशीनों को चेक कर लिया जाए, वो ट्रिप हो रही हैं, सही तरीके से चल रही नहीं चल रही हैं, कोई रिले जला हुआ है या कोई दिक्कत है, उस मशीन को सही कराया जाए। लेकिन ऐसा कोई प्रक्रिया नहीं है।
नहीं है,
जब कभी फॉल्ट हो जाता है, कोई मशीनें जल जाती हैं, तो उसको बनाने के लिए जो है आते हैं एक लोग, नहीं अगर वो आ पाते हैं तो हम स्वयं बनाते हैं उसको।
आपको बनाना पड़ता है, ये हालात है।
जी।
ये इतना रिस्क में जो आप ये पूरी नौकरी कर रहे हैं, पूरी ड्यूटी आप इतना रिस्क में कर रहे हैं, हम लोगों के घरों को में रोशनी पहुंचा रहे हैं, इसमें वेतन कितना मिलता है और क्या समय पर मिल जाता है?
जी। समय पर तो बिल्कुल वेतन नहीं मिलता है, तीन तीन महीने चार चार महीने बीत जाते हैं और दस हज़ार रुपये मिलते हैं, जिसमें जो है हम अब स्वयं का जो है परवरिश नहीं कर सकते हैं। उसमें जो है परिवार को भी चलाना रहता है। कई प्रकार की हमारी समस्याएं हैं, जिसमें कभी-कभी ऐसा होता है कि पेट्रोल डलवाने के लिए पैसा हमें किसी से उधार लेना पड़ता है।
और बाय the way petrol नहीं डला पाए गाड़ी में, आप यहाँ तक नहीं आए तो फिर?
तो फिर यही होता है कि अधिकारी फ़ोन करके कहेंगे कि जो है करना हो करो, नहीं तो छोड़ दो।
नहीं तो नौकरी से निकाल देंगे।
जी।
ये हालात है।
जी।
वाह। ये
और स्टाफ की भी यहाँ पे कमी है, तीन एस एस ओ हैं यहाँ पर, जबकि फीडर चार हैं, दो आउट दो इनकमिंग हैं, चार आउट गोइंग हैं। यहाँ पे सहायक एस एस ओ भी होने चाहिए, सहायक एस एस ओ की भी संख्या कम है। इससे पहले जो है और भी ज़्यादा कम थी संख्या, अब तो
अच्छा, जो जो विभाग से लाइनमैन है उनका क्या नाम है?
उनका मोहम्मद मोतीन,
तो कहाँ रहते हैं वो?
उनका कुछ पता नहीं है, वो कैंप में होंगे या कहीं पे होंगे, उनके बारे में कुछ बता नहीं सकते हैं।
अच्छा, मैं इत-, मैं यहाँ का स्थानीय पत्रकार हूँ और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ यह कह सकता हूँ कि कई बार मैं यहाँ आया हूँ, कभी मुझे स्थानीय लाइनमैन मिले नहीं हैं।
जी। जी।
आते भी हैं कभी यहाँ कि नहीं आते?
कभी कभार आ जाते हैं यहाँ पे।
कभी कभार आते
जी, हाजिरी लगाने के लिए आ जाते हैं बस।
हैं, हाजिरी लगाते हैं।
जी।
ये हालात हैं साहब। आइए जो तस्वीरें मैं दिखा रहा हूँ जयसिंहपुर में बिरसिंहपुर विद्युत उपकेंद्र की तस्वीरें, ये वही तस्वीरें हैं जब यहीं से आपके घरों में लाइट कुछ पल के लिए कट जाती है तो आप भर भर के इन लोगों को गालियां देने लगते हैं, फ़ोन लगाने लगते हैं, आप बेचैन हो जाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं। लेकिन इन जर्जर मशीनों के बीच में एक ऐसे मौत से आंख मिचौली करते हुए आपके घरों को रोशन करते हैं। क्या कभी आपने उस तस्वीर को देखने की जोखिम उठाई है? अगर नहीं तो मैं इस तस्वीर को दिखा रहा हूं। आप देखिए कि किस हालात में ये लोग यहाँ अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। केवल मजबूरी में साहब नौकरी के नाम पर केवल इनको झुंझुना पकड़ा दिया गया है। नौकरी है साहब, संविदा की है, पेट, पेट को पालना है तो करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ सेफ्टी के नाम पर कुछ नहीं है। मशीनें पूर्णतया जर्जर हैं। तमाम जिम्मेदार अधिकारियों से मेरा निवेदन यह है, तमाम जनप्रतिनिधियों से भी मेरा यह निवेदन है कि आप इनको अब और इनकी ज़िंदगी से खिलवाड़ मत करिए, इनका भी अपना परिवार है।